नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। मेरा नाम है संदीप कुमार अग्रवाल और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने channel Daily Dose में। आज है 24 October 2020 और हम लोग डिस्कस करेंगे आज के कुछ Important क्वेश्चंस। चलिए फिर शुरू करते हैं हम लोग आज की क्लास। पहला सवाल है, When is World Snow Leopard Day is celebrated? तो हम लोग वर्ल्ड स्नो लियोपार्ड डे कब सेलिब्रेट करते हैं? तो ये हम लोग हर साल 23 October को सेलिब्रेट करते हैं। ये डे सेलिब्रेट करने का मोटिव यही है क्योंकि जो स्नो लियोपार्ड है वो आपकी एक इंडेंजर्ड स्पीसीज है और लोगों तक ये बात पहुंचानी होगी कि, कि इनकी संख्या धीरे-धीरे बहुत कम हो रही है और अगर हम इस प्रजाति की अगर संरक्षण ना करें, उनको सुरक्षित ना रखें, तो हो सकता है कि आने वाले समय में ये भी विलुप्त हो जाएं, गायब हो जाएं। ठीक है, तो उनके संरक्षण के लिए ये जो इनक्रेडिबल एनिमल है इसके बारे में लोगों को बताने के लिए, क्योंकि इन्वायरमेंट में हर एनिमल का एक रोल होता है, वो सब अपना प्ले करते हैं, तो इसके लिए हम लोग वर्ल्ड स्नो लियोपार्ड डे या फिर कह लीजिए international snow leopard day celebrate करते हैं। अगला सवाल है, which state launches YSR Bima for BPL families? तो किस राज्य ने वाईएसआर बीमा का लॉन्च किया है? तो ये किया गया है आंध्र प्रदेश के द्वारा। आंध्र प्रदेश के जो सीएम है वाई एस जगनमोहन रेड्डी ने ये बताया है कि ये बीमा लाने वाले हैं, एक, एक स्कीम लाने वाले हैं, वाईएसआर बीमा नाम होगा, जो कि होगी बीपीएल फैमिलीज के लिए। ये बेसिकली विलेज और के लिए है और मींस कहने का मतलब, कहने का आपका डेथ या फिर कोई एक्सीडेंट होती है फैमिली में या फिर फैमिली मेंबर के लिए, तब जो राष्ट्र स-, जो रा-, राज्य सरकार है वो आगे आगे आकर वो लोगों की हेल्प करेगी। बेसिकली इनका कहना है कि ये जो स्कीम है ये बेनिफिट करेगी लगभग 1.41 करोड़ बीपीएल फैमिलीज को। अब इसमें क्या होगा, बेसिकली जैसे कि अगर किसी व्यक्ति की अगर एक्सीडेंटल डेथ हो जाती है या फिर टोटल परमानेंट लॉस हो जाता है, कहने का मतलब डिसेबिलिटी हो जाती है पर्सन का, और उनका उम्र 18 से 50 साल के बीच में है, तो उसको राज्य सरकार 5 लाख रुपए देगी। अगर एक्सीडेंटल डेथ होती है और परमानेंट आपका डिसेबिलिटी आपका हो जाता है तो उसमें आपका 3 लाख रुपए दिया जाएगा। और अगर आपका नेचुरल डेथ हो जाता है अगर किसी का, तो उसमें 2 लाख रुपए दिए जाएंगे। और या फिर अगर पार्शियल या फिर परमानेंट डिसेबिलिटी हो जाता है तो उसमें 1.5 लाख रुपए आपको दिया जाएगा उस व्यक्ति को, उस फैमिली मेंबर को। तो इसके लिए सबसे पहले जो भी है इंफॉर्मेशन वो राज्य सरकार को देना पड़ेगा और उसके बाद फिर 15 दिन के अंदर ही जो भी अमाउंट है वो उनके अकाउंट में ट्रांसफर कर दिए जाएंगे। ठीक है, और उस समय अगर जब आप करेंगे तो इमीडिएट आपको हेल्प के लिए 10,000 रुपए प्रोवाइड किए जाएंगे उस फैमिली को। ठीक है, तो इसमें लगभग उनका कहना है कि एक साल में लगभग 510 करोड़ रुपया खर्चा होगा या फिर उन लोगों तक बांटा जाएगा, दिया जाएगा। तो ये, आंध्र प्रदेश की एक मुहिम है। और यहाँ के जो सीएम मैंने बताया वाई एस जगन मोहन रेड्डी हैं और यहाँ के जो गवर्नर हैं वो विश्वभूषण हरिचंदन जी हैं। अगला सवाल है, committee of how many member is constituted to examine issues concerning expenditure limits by ECI. तो ईसीआई क्या है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है, क्योंकि अभी भारत के कई कई राज्य में, कई क्षेत्र में इलेक्शन होने वाले हैं, होने जा रहे हैं, तो उसमें कितना एक्सपेंडिचर होगा, कितना लागत है, कितना पैसा लग रहा है, तो ये सब की एक रिपोर्ट तैयार की जाएगी और ये रिपोर्ट तैयार कर, की जाएगी आपके एक कमेटी के द्वारा। तो उस कमेटी में कितने मेंबर होंगे? इस कमेटी में आपके दो मेंबर होंगे, दो मेंबर की कमेटी होगी और वो जो मेंबर होंगे आपके वो होंगे श्री हरीश कुमार, जो कि एक्स आईआरएस और डायरेक्टर जनरल है इन्वेस्टिगेशन के लिए। वहीं दूसरी ओर है श्री उमेश सिन्हा, जो कि सेक्रेटरी जनरल और डायरेक्टर जनरल है फॉर एक्सपेंडिचर के लिए। ठीक है, इसमें आपकी ये इनका कहना है कि 120 दिन के अंदर में जो भी है रिपोर्ट है वो सबमिट की जाएगी, क्योंकि अभी हाल ही में लोकसभा और असेंबली पोल्स में कुछ पैसे खर्च होने वाला है, क्योंकि इलेक्शन होने वाला है, तो किसने कितना कुछ किया है इसमें वो लिमिट वगैरह बना के दी जाएगी। तो ये इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा है, दो मेंबर का कमेटी। अगला सवाल है, who has been appointed as the ambassador of Republic of San Marino? तो सैन मैरिनो एक जगह है, देश है, उसके लिए इंडिया की, के तरफ से किन्हें एम्बेसडर बनाया गया है? तो यह बनाया गया है नीना मल्होत्रा जी को। जी हाँ, डॉक्टर नीना मल्होत्रा जी को बनाया गया है रिपब्लिक ऑफ सैन मैरिनो का ambassador from the Indian side. तो आपकी 1992 बैच की आपकी ए I F S है, इंडियन फॉरेन सर्विस ऑफिसर रह चुकी हैं। तो ये आप ये ये मतलब इनका जो रेसिडेंस है वो रोम में है, रोम में होगा, ठीक है, इस काम के लिए। और अभी फिलहाल ये करंटली रिपब्लिक ऑफ इटली की ब्रांड एम्बेसडर, सॉरी ब्रांड नहीं, एम्बेसडर है इंडिया की तरफ से। तो जो कैपिटल है वो है सैन मैरिनो और मीन्स जो कंट्री का नाम है रिपब्लिक ऑफ सैन मैरिनो और कैपिटल आपकी सैन मैरिनो है। और यहाँ की जो करेंसी चलती है वो है यूरो। अगला सवाल है, who has been honoured with outstanding young person 2020? तो आउटस्टैंडिंग यंग पर्सन 2020 का खिताब किसे मिला है या फिर किसे सम्मानित किया गया है? ये किया गया है डॉक्टर जजीनी वर्गेशे जी को। डॉक्टर वर्गने आपकी, डॉक्टर, सॉरी, डॉक्टर जजीनी आपकी मूल रूप से भारतीय हैं, लेकिन ये यूके में रहती हैं, यूके बेस्ड हैं और जिनका जन्म भारत में हुआ था। तो ये आपकी एक प्लास्टिक सर्जन है। ओके, तो जिनको नेम किया गया है, नाम दिया गया है as a outstanding young person of the of the world 2020। क्यों? और ये दिया जा रहा है by the non profit NGO for her incredible scientific contribution to diagnosis and treating breast cancer. ठीक है, तो इन्होंने बहुत अच्छी तरह से काम किया है और ब्रेस्ट कैंसर आपकी एक टाइप ऑफ कैंसर होती है जो बेसिकली विमेन में पाई जाती है, उनके ब्रेस्ट में, ठीक है, वो होती है और ये बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होता है, ठीक है। तो बेसिकली इसमें डायग्नोस करती हैं ये और उसको ट्रीट भी करती हैं, तो इसके लिए इनको एज अ कैटेगराइज किया गया है इस अवार्ड के लिए, ठीक है। हाल ही में अब इनको ये जो अवार्ड है, ये मेडिकल इनोवेशन, ये इनको 2020 के junior chamber international world congress Yokohama Japan में दिया जाएगा। ओके, अगला सवाल है, recently KJ Mohammed passed away, हाल ही में केजे मोहम्मद जी का निधन हो गया, तो ये कौन थे? तो ये एक जाने माने प्लेबैक सिंगर रह चुके हैं। तो ये एक प्लेबैक सिंगर के साथ साथ म्यूजिक डायरेक्टर और एक्टर भी रह चुके हैं जिनका निधन हो गया, और इनको लोग प्यार से जीरो बाबू के भी नाम से बुलाते थे, ठीक है। इनको संगीत नाटक एकेडमी अवार्ड से भी पुरस्कृत किया गया है और इन्होंने लगभग 90 फिल्मों में काम किया है और गाना गाया है। इनकी जो पहली मूवी थी वो 1964 में आई थी और उस मूवी का नाम था कुदुम्बिनी। ओके, तो इनका निधन हो गया है केजे मोहम्मद बाबूजी का। अगला सवाल है, who has been appointed as the next ambassador to Solomon Island? तो सोलोमन आइलैंड का किसे, किन्हें एम्बेसडर बनाया गया है फ्रॉम द इंडियन साइड? तो ये बनाया गया है सुशील कुमार सिंघल जी को। ये 2000 बैच के आईएफएस ऑफिसर हैं जिनको बनाया गया है high commissioner of India to the Solomon Island, ठीक है। तो अभी ये प्रेजेंटली आपके पापुआ न्यू गिनिया के हाई कमिश्नर नियुक्त किए गए थे और अब वहां से अब ये हटके अब इनको as a sorry Solomon Island का हाई कमिश्नर बनाया जाएगा, ठीक है, या फिर बना दिया गया है एक्चुअली। तो सोलोमन आइलैंड का कैपिटल है होनी, होनियारा और इसकी जो करेंसी है वो है सोलोमन आइलैंड डॉलर। अगला सवाल है, which state has launched integrated model agriculture village scheme? तो कौन से राज्य ने आपका integrated model agriculture village scheme का लॉन्च किया है? तो ये किया गया है उत्तराखंड के द्वारा। उत्तराखंड के जो सीएम है त्रिवेंद्र सिंह रावत ने इनॉग्रेट किया है मॉडल, जो कि है आपकी एक स्कीम है integrated model agriculture village scheme, ठीक है, जिसको ये अपने लैंग्वेज में एकीकृत आदर्श कृषि ग्राम योजना कहते हैं, ठीक है। तो ये आपका पार्टनरशिप किया गया है विद the NABARD. NABARD के बारे में बताएं तो आपकी इसका जो फुल फॉर्म होता है national bank for agriculture and rural development, जो कि पार्ट ऑफ बैंक है जो कि ध्यान देती है फार्मिंग को लेकर और एग्रीकल्चर को लेकर हमारे भारत देश में। तो उनके साथ ये, आ, संबंध या फिर रिश्ता बना के ये आपका स्कीम लाया गया है ताकि जो भी फार्मर्स है उनको ज्यादा से ज्यादा हेल्प की जा सके और उनके जो डेवलप की जा सके उनको। और इसके साथ अगर देखा जाए तो इसके साथ ही आपका जो इकोनॉमी है फार्मर का वो भी बढ़ेगा और डबल हो जाएगी उनकी इनकम, ठीक है। तो ये बेसिकली उनके लिए है। तो उत्तराखंड के सीएम मैंने बताया त्रिवेंद्र सिंह रावत और यहाँ के जो गवर्नर है वो है बेबी रानी मौर्य।
अगला सवाल है, from where DRDO successfully tested final trial of Nag anti tank missile. तो भारत लगातार एक के बाद एक मिसाइल टेस्ट कर रहे हैं, तो अभी हाल ही में उन्होंने सक्सेसफुली अपना फाइनल ट्रायल कर लिया है, टेस्ट कर लिया है नाग एंटी टैंक मिसाइल का। तो ये किया गया है पोखरान से। पोखरान बता दूं आपके राजस्थान में पड़ता है, वहां से इन्होंने इसका सक्सेसफुली टेस्टिंग किया है। और ये जो मिसाइल है ये टोटली डेवलप की गई है बाय द डीआरडीओ। तो डिफेंस रिसर्च एंड और डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा ये सक्सेसफुली कैरी कर गया है, किया गया है of the third generation anti tank guided missile Nag Pokhran firing range से। तो ये जो ऑपरेशनल रेंज है इसकी वो 500 मीटर से 20 किलोमीटर है और ये मैन्युफैक्चर की जाएगी by the defence Piyush PSU Bharat dynamic limited, जो कि आपकी एक पार्ट है डीआरडीओ की। ओके, ये है आपकी। और साथ ही बता दूं मैं आपको डीआरडीओ के जो चेयरमैन है वो है डॉक्टर जी सतीश रेड्डी और यहाँ की जो हेडक्वार्टर, इसकी जो हेडक्वार्टर है वो है न्यू दिल्ली। अगला सवाल है, who has been signed as the brand ambassador of Vega. तो वेगा आपकी एक मेन कॉस्मेटिक या फिर एसेसरीज ब्रांड है, तो इसके आपका एम्बेसडर किन्हें चुना गया है? तो ये चुना गया है आपके रोहित शर्मा। रोहित शर्मा भारत के जाने माने क्रिकेटर है, ओपनिंग राइट हैंडेड बैट्समैन है, जिनका ये भी रिकॉर्ड है कि ये मोस्ट ऑफ द टाइम आपका या फिर मैक्सिमम टाइम डबल सेंचुरी बना है in the history of ODI cricket. Okay, तो ये अभी फिलहाल इंडिया के बहुत जाने माने क्रिकेटर हैं, बैट्समैन हैं और साथ ही अभी ये मुंबई इंडियंस की कप्तानी भी कर रहे हैं। तो इनको साइन किया गया है एज द ब्यूटी एसेसरीज जो ब्रांड है वेगा के लिए। तो ये आपकी मेंस पर्सनल ग्रूमिंग इलेक्ट्रॉनिक्स बनाती हैं, ठीक है, तो इसके लिए इनको फीचर किया गया है। ओके, तो ये थे हमारे आज के कुछ Important क्वेश्चंस जो मैंने आपके साथ डिस्कस किया। आई होप ये सेशन आपके लिए हेल्पफुल होगी। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.